नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में।
आज से होगी नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया शुरू, तीस अक्टूबर तक जमा कर सकेंगे फॉर्म। मध्य प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए मतदान 17 नवंबर को होना है। चुनाव के लिए सभी राजनीतिक दलों ने कमर कस ली। प्रमुख दलों ने अपने अपने प्रत्याशी उतारने शुरू कर दिए हैं। अब अगला कदम नामांकन और नाम वापसी का होगा। kamalnath का आरोप, बीजेपी ने मध्य प्रदेश को महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित बनाया। kamalnath ने आरोप लगाया कि बीजेपी ने मध्य प्रदेश को भ्रष्टाचार, घोटाले, उत्पीड़न और अत्याचार के अंधेरे में ढकेल दिया। उन्होंने कहा कि आज हर वर्ग और व्यक्ति परेशान है। बेरोजगारी के कारण लाखों युवाओं का भविष्य अधर में है और जनता महंगाई से त्रस्त है। उन्होंने प्रदेश की जनता पर भरोसा जताते हुए कहा कि अब उसने इस तस्वीर को बदलने का इरादा कर लिया है। kamalnath ने प्रदेश की आधी आबादी को गिनाए ये बड़े वादे। कांग्रेस ने अपने वचन पत्र में महिलाओं के लिए कई वादे किए हैं। पीसीसी चीफ ने आज एक बार फिर से मध्य प्रदेश की महिलाओं को अपने दस वादे गिनाए। kamalnath ने लिखा कि एक महीने बाद बनने वाली कांग्रेस की सरकार पहले से घोषित योजनाओं के अलावा बेटी के जन्म से लेकर विवाह तक दो लाख इक्यावन हजार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान करेगी। आज आ सकती है मध्य प्रदेश बीजेपी उम्मीदवारों की पांचवी लिस्ट। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा कैंडिडेट की पांचवी सूची आज जारी हो सकती है। दिल्ली में देर रात तक चली केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में चौरानवे सीट्स पर मंथन किया गया। इनमें से बयानवे पर नाम लगभग तय हैं। इनमें हारी हुई सीटों के साथ ही मौजूदा विधायकों की सीटें भी शामिल हैं। मोदी आज सिंधिया स्कूल के स्टूडेंट से करेंगे संवाद, साढ़े चार बजे ग्वालियर पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मध्य प्रदेश दौरे पर आ रहे हैं। वे ग्वालियर में सिंधिया स्कूल के 125वें स्थापना दिवस समारोह में शामिल होंगे। पीएम करीब दो घंटे तक यहां रहेंगे। वे समारोह में अलग अलग क्षेत्रों में स्कूल का नाम रोशन करने वाले छात्रों को पुरस्कार प्रदान करेंगी। हुकुमचंद मिल के मजदूरों को राहत, सरकार को दो सप्ताह में जमा कराने होंगे मुआवजे के 218 करोड़ रुपए। हुकुमचंद मिल के हजारों मजदूर और उनके स्वजन का बत्तीस वर्ष का इंतजार दो सप्ताह में खत्म हो जाएगा। शुक्रवार को हाईकोर्ट ने आदेश दिया कि सरकार दो सप्ताह के भीतर मजदूरों के भुगतान के लिए मंत्रिपरिषद से स्वीकृत 218 करोड़ रुपए बैंक में जमा करा दें। कांग्रेस ने कृषि विश्वविद्यालय में बनाए स्ट्रांग रूम के निर्वाचन आयोग में की शिकायत। जबलपुर कांग्रेस ने चुनाव के लिए बनाए गए स्ट्रांग रूम की जगह पर आपत्ति जताई। कांग्रेस का कहना है कि जबलपुर के जिस जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय में इस बार ईवीएम रखने के लिए स्ट्रांग रूम बनाया, वहां के कुलपति डॉक्टर पी के मिश्रा प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वी डी शर्मा के ससुर हैं। कुलपति के प्रदेश भाजपा अध्यक्ष के रिश्तेदार होने से कांग्रेस ने विश्वविद्यालय के स्ट्रांग रूम में ईवीएम की सुरक्षा की निष्पक्षता पर सवाल उठाए हैं।
दस दिन में दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, एमपी में असर नहीं। उत्तर भारत में शुक्रवार से वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव हो गया है। इसके पांच दिन बाद एक और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आएगा। हालांकि दोनों का ही मध्य प्रदेश में असर नहीं रहेगा, यानी बारिश होने का अनुमान नहीं है, लेकिन बादल छाए रहेंगे। इससे टेम्परेचर ना बढ़ेगा और ना ही लुढ़केगा। अड़तालीस लाख कर्मचारियों सहित पेंशन भोगियों को बड़ा फायदा, डीए में चार फीसद की वृद्धि। मोदी सरकार द्वारा दो दिन पूर्व कैबिनेट की बैठक में कर्मचारियों सहित पेंशन भोगियों के महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। कर्मचारियों के महंगाई भत्ते को चार प्रतिशत की दर से बढ़ाया गया था, जिसके लिए अब वित्त मंत्रालय के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। नकल रोकने के लिए जीटी में पहली बार बदली व्यवस्था, थंब फेस इंप्रेशन जरूरी। प्रतियोगी परीक्षाओं में बढ़ते नकल प्रकरण को देखते हुए एमपी ऑनलाइन ने देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की डॉक्टरल एंट्रेंस टेस्ट में व्यवस्था बदली। पहली बार परीक्षा केंद्रों पर उम्मीदवारों को कई प्रकार की सुरक्षा व्यवस्था से गुजरना होगा। परीक्षा में सम्मिलित होने वाले उम्मीदवारों के चेहरे और अंगूठे का मिलान किया जाएगा।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।